क्या आपको पता है तुलसी के पौधे भी 5 प्रकार के होते हैं? चलिए जानते हैं उसके बारे में। राम तुलसी बैंगनी रंग की होती है। इस तुलसी का संबंध भगवान श्री कृष्ण से है, क्योंकि इसकी पत्तियां श्री कृष्ण के रंग के समान होती हैं। राम तुलसी, जिस तुलसी के पौधे की पत्तियां हरी होती हैं उसे राम या उज्जल तुलसी के नाम से पुकारा जाता है। हरी पत्तियां हल्की मिठास भरी होती है, साथ ही इसे घर में लगाने से सुख और समृद्धि की बढ़ोतरी होती है। श्वेत तुलसी यानी विष्णु तुलसी। विष्णु तुलसी का प्रयोग बच्चों के कफ, खांसी, जुकाम आदि में किया जाता है। इसकी सबसे प्रमुख पहचान ये है कि जब इसके पुष्प आते हैं तो वह सफ़ेद रंग के ही आते हैं। वन तुलसी, इसे जंगली तुलसी और तुलसी बरबरी भी कहा जाता है। फूल सुगंधित होने के साथ सफ़ेद, गुलाबी या बैंगनी रंग के होते हैं। ज्योतिष शास्त्र में इस पौधे को घर में लगाने से वर्जित किया गया है। नींबू तुलसी, इस किस्म की तुलसी में तुलसी और लेमन ग्रास दोनों के गुण मौजूद होते हैं। इस किस्म के तुलसी की पत्तियां नींबू की तरह सुगंधित होती हैं एवं इसमें विटामिन ए की मात्रा प्रचुर रूप से पाई जाती है।